हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त फ़ायदेमंद रेमेडी लेकर आई हूँ। दोस्तों किसी किसी को क्या होता है, आपने देखा होगा कि कभी-कभी बहुत ज़्यादा थकान महसूस होती है, हड्डियाँ और मांसपेशियों में दर्द होता है, ऐंठन होती है, नींद भी ठीक से नहीं आती है, या फिर अगर नींद आती है तो बहुत ज़्यादा आती है और जब सुबह में सोकर उठते हैं तो हमारे पूरे शरीर में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, शरीर जैसे ऐसा रहता है पूरा जिस्म जो है टूट रहा है, थकान महसूस होती है, शरीर की एनर्जी ख़त्म हो चुकी होती है। इन सारी प्रॉब्लम्स को दूर करेगी आज की ये रेमेडी और नसों से जुड़ी हुई सारी परेशानियाँ या फिर पेट में दर्द होता है वो भी ठीक हो जाएगा, या बदहज़मी की समस्या रहती है, सीने में जलन रहती है, चक्कर आते हैं और या फिर सर में दर्द होता है, सर भारी भारी रहता है, पेट में अलकस रहता है, भारीपन रहता है, पेट गुफरा गुफरा रहता है, तो ये सारी समस्याएँ ठीक हो जाएंगी। फ्रेंड्स, बहुत ही पावरफुल रेमेडी है। आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक कीजिए। मैं इसकी तारीफ़ करूं तो उतनी ही कम है जितनी तारीफ़ करूं। बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल ये रेमेडी होने वाली है। आपको एक गिलास दूध लेना है, वो भी गाय का। गाय का दूध जो है बहुत ही ज़्यादा गुणकारी होता है हमारी हेल्थ के लिए। बहुत सी सारी बीमारियां गाय के दूध से ख़त्म हो जाती हैं। इसको हल्का सा गर्म होने के लिए रखते हैं। फिर इसमें हम डालेंगे इसमें सौंफ। सौंफ क्या करती है, हमारे शरीर में जो है खून की कमी को पूरा करती है और हमारे पीरियड्स में होने वाला दर्द जो होता है उसको भी ख़त्म करती है, पेट दर्द को ख़त्म करती है, गैस को, एसिडिटी को ख़त्म करती है सौंफ। और फ्रेंड्स, हमारी आंखों की रोशनी भी बढ़ाती है। इसके बाद में आपको एक से डेढ़ इंच का करीब अदरक का टुकड़ा लेना है। अदरक क्या करता है, हमारे सर दर्द को, हमारे पेट दर्द को, बदहज़मी की शिकायत को, पीरियड्स में होने वाले दर्द को, पेट दर्द को, सबको ठीक करता है। हमारे कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल में रखता है दोस्तों। तो इसको ग्रेट करके आपको इस ड्रिंक में डाल देना है और इसको अच्छी तरह से आपको पकाना है। इसको पकाना कैसे है, आपको पूरी ड्रिंक को आपको बनाना है स्लो फ्लेम पर ही। आप अपने गैस का फ्लेम स्लो ही रखिए और पूरी तरह से अच्छी तरह से ये बनकर तैयार हो जाएगी। इसके बाद में हमें लेना है इसमें धागे वाली मिश्री। आपको इसमें मीठे की जगह धागे वाली मिश्री का इस्तेमाल करना है। तो लेकर के हमने इसको कूट कर बारीक करके डाल दिया है। फ्रेंड्स, जिन लोगों को डायबिटीज़ है, डायबिटीज़ की बीमारी है, तो वो इसमें मिश्री को अवॉइड कर दें, यानी कि स्किप कर दें, मिश्री का इसमें इस्तेमाल ना करें। और अब ये हमारी ड्रिंक जो है बनकर तैयार होने वाली है पूरी तरह से, और बिना मिश्री के भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होगी, बहुत ही यम्मी होगी। इसका टेस्ट इतना अच्छा होगा कि आपको पीकर मज़ा आ जाएगा।
फ्रेंड्स, इसको पीना कैसे है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो हमारी पकते हुए आठ से दस मिनट हो चुके हैं। अब हम अपने गैस के फ्लेम को बंद करते हैं और इसको अगला प्रोसेस बताते हैं आपको करना क्या है। आपको इसको वापस अपने गिलास में ट्रांसफ़र कर लेना है, यानी कि इसको छान लेना है छलनी की हेल्प से। अगर आप इन सारी चीज़ों को चबा चबा कर खा सकते हैं तो आपको बिना छाने ही पी सकते हैं, इसको छानने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर आप इसको खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप छान करके सिर्फ दूध दूध का सेवन कर लीजिए। तो आपको इसका सेवन करना है रात को सोने से पहले। रोज़ाना रात के खाने के बाद आप इस ड्रिंक को बना करके पी लीजिए। इससे आप देखेंगे कि पहले दिन से ही आपको इतना ज़्यादा फ़ायदा दिखेगा। आप सुबह उठेंगे तो बिल्कुल फ्रेश उठेंगे, आपके जोड़ों का, हड्डियों का दर्द भी ख़त्म हो जाएगा, मांसपेशियों का दर्द भी ख़त्म होगा, आपकी पेट से जुड़ी जो सारी समस्याएं सारी ख़त्म हो जाएंगी। फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको मेरा वीडियो मुझे कमेंट में।